हे गाइस, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ chicken ki ekdum new recipe और इसको खाने के बाद ना आप कोई और चिकन बनाना बंद कर देंगे। तो यहाँ पर हम 100 ml के आसपास ले रहे हैं तेल और उसमें डालेंगे तकरीबन दो क्यूब बटर की। अब ये जब बटर हमारा हल्का सा मेल्ट होना शुरू हो जाए तभी हम इसमें डालेंगे तेज पत्ता। डालने के बाद हम इसमें डालेंगे चार से पाँच लौंग, चार से पाँच ही हम डाल रहे हैं काली मिर्च। और ये देखिए तेज पत्ता और हमारी लौंग और काली मिर्च अच्छे से भुन गई है। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। अब प्याज को भी हमें हल्का ब्राउन करना है। ये देखिए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर जब प्याज का कलर हल्का सा ब्राउन होना शुरू हो जाए तभी हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं चिकन विंग्स यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो किसी भी टाइप से चिकन को यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए चिकन के विंग्स डालने के बाद हम इसे थोड़ी सी देर इसी तरह से पकाएंगे। ये देखिए अच्छे से हम इसे भून लेंगे। चिकन को हमें यहाँ पर तकरीबन दो मिनट तक इसी तरह से भूनना है। ये देखिए चिकन का कलर चेंज होना शुरू हो गया है और हमारे प्याज भी यहीं पर ही भुन जाएंगे। ये देखिए अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हम इसे थोड़ी सी देर और अच्छे से भून लेंगे। ध्यान रखिए chicken की जितनी अच्छी आप भुनाई करेंगे उतना ही अच्छा आपका चिकन बनकर तैयार होगा। ये देखिए चिकन का कलर चेंज होना शुरू हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक लहसुन और दो से तीन हरी मिर्च यहाँ पर मैंने डालकर इस पेस्ट को बना लिया था। अब ये पेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे और ये पेस्ट डालने के बाद हम इसे तकरीबन दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। चिकन को पकते हुए दो मिनट हो गए थे। अब इसे चेक कर लेते हैं और इसी स्टेज पर डालेंगे हम इसमें चिकन मसाला। तकरीबन दो चम्मच भरकर मैं यहाँ डाल रही हूँ चिकन मसाला। और चिकन मसाला डालने के बाद हम इस चिकन की भुनाई करेंगे। ये देखिए चिकन को मसाले के साथ हम फिर से भूनना शुरू कर रहे हैं और जितना हम इस मसाले में इस चिकन को भूनेंगे उतना ही अच्छा हमारा चिकन बनकर तैयार होगा। ये देखिए हमारा चिकन भूनकर अच्छे से तैयार हो गया है। तब हम इसमें डाल रहे हैं एक कटोरी भर के हरे धनिए का पेस्ट और चिकन को हम पेस्ट डालने के बाद अच्छे से कुक करेंगे। तो यहाँ पर जो चिकन है हमारा 80 परसेंट तक कुक हो गया है और ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमारा चिकन बनकर तैयार हुआ है ये। अब चिकन को सॉफ्ट बनाने के लिए हमें क्या करना है, इसमें तकरीबन दो चम्मच भर कर डालना है विनेगर। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तकरीबन दो चम्मच भर के आप इसमें डाल सकते हैं नींबू का रस, जिससे कि आपका जो चिकन है वो सॉफ्ट भी बनेगा और थोड़ा सा उसमें खट्टे वाला टेस्ट भी आ जाएगा। अब इसी टाइम पर हम डालेंगे इसमें एक कटोरी भर के पानी और पानी डालने के बाद हम इसे तकरीबन सात से आठ मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। तो चिकन को पकते हुए सात से आठ मिनट हो गए हैं, तो चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए ग्रेवी अभी थोड़ी पतली है। अगर आपको ग्रेवी जो है पतली खानी पसंद है तो आप इसी तरह से खा सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको थिक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं तकरीबन दो मिनट के लिए इसे और कुक करने जा रही हूँ, क्योंकि मेरी फैमिली में ग्रेवी को थिक ही खाया जाता है। तो दो मिनट हो चुके थे, चलो चेक कर लेते हैं। ये देखिए जो चिकन है एकदम से अच्छे वाला टेस्टी वाला औसम वाला बनकर तैयार हो गया है। अब इसे गार्निश करेंगे हरे धनिए के साथ और कसूरी मेथी के साथ। और जो chicken है ये बहुत ही लाजवाब बना है। इसे आप चावल के साथ, रोटी के साथ आ, खा सकते हैं। ये chicken सादा खाने में भी बहुत ज़्यादा लाजवाब लगता है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। मैं आप सभी के लिए इसी तरह से न्यू न्यू और टेस्टी टेस्टी रेसिपी लेकर आती रहूँगी। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आने वाले अगले वीडियो में।